लेकिन इसको वोट चोरी करना था, इसलिए प्रोग्राम ने क्या किया, केले का पर्चा छापा था लेकिन काटा नहीं। बंद हो गई लाइट, अंधेरा है तो अंधेरे में क्या हो रहा है किसी को दिखेगा नहीं, अंधेरे में उसने एप्पल की पर्ची छाप दी। चुनाव के पंद्रह दिन पहले वीवीपैट को सूचना दी जा सकती है कि चुनाव की तारीख और समय क्या है और किस कैंडिडेट को कितने परसेंट एक्स्ट्रा वोट देना है। और ये मेरा प्रोग्राम आप भारत के 10 लाख वीवीपैट में डाल दो, पहले से ही डाला हुआ है, तो 10 लाख वीवीपैट आपको ये कमाल करके दिखाएँगे।
आज एक वीडियो सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त तरीके से वायरल हो रही है। जो भी उस वीडियो को देख रहा है, उनके अंदर जिज्ञासा होती है कि इस चीज़ के बारे में मैं दूसरे लोगों को भी बताऊँ। मतलब खूब शेयर इस वीडियो को किया जा रहा है। मुद्दा क्या है? EVM के साथ खिलवाड़ करके, प्रोग्रामिंग में हेर फेर करके किस तरह से हारे हुए कैंडिडेट को भी जिताया जा सकता है। बटन किसी और का दबाओ, पर्ची भी उसी की दिखेगी लेकिन छपेगी वीवीपैट में किसी और की। इस धांधली के सहारे इस देश के लोकतंत्र को किस तरीके से हनन पहुंचाया जा सकता है, ये तमाम प्रकरण इस वीडियो में दिखाए गए हैं। स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। ट्रायल किया है किसी ने वीवीपैट का EVM मशीन के साथ कनेक्ट करके, और जो चीज़ें नतीजे जो निकल कर आए हैं और वास्तविकता जो थी उनमें बहुत बड़ा हेरफेर हो गया है। 25 से 30 परसेंट वोटिंग इफेक्ट की जा सकती है, यानी कि जिसको 25 परसेंट वोट कम मिले उसको 25 परसेंट वोट ज़्यादा मिल सकते हैं। तो इतने में आप सबको पता ही है, 25 परसेंट वोट में तो जो क्लोज मार्जिन वाली सीटें होती हैं ना, उनमें आराम से जीत मिल सकती है। और इस तरह के आरोप सत्ताधारी पार्टी के ऊपर लगे थे 2019 के लोकसभा चुनाव में कि जितने भी क्लोजिंग मा, क्लोज मार्जिन वाली सीटें हैं उनमें बहुत बड़ी तरीके से हेरफेर लास्ट टाइम पर किया गया था। जिस तरह से हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चुनाव आयुक्त की नियुक्ति तीन लोग मिलकर करेंगे, प्रधानमंत्री जी, लीडर ऑफ अपोजिशन और सीजीआई। एक नया बिल लाकर सीजीआई को हटा दिया, सीजीआई की जगह अपना ही एक कैबिनेट मंत्री डाल दिया। तो प्रधानमंत्री की तो कैबिनेट मंत्री मानेगा ही ना, तो जो सरकार जो चाहेगी ये अपना ही चुनाव आयुक्त नियुक्त करेंगे। क्या जरूरत थी भाई? क्या इस देश की जनता ने यह कहा था कि तुम सीजीआई को हटा दो? ये प्रकरण सामने आया है और धीरे धीरे अब हम टेलीविजन मीडिया पर देख रहे हैं, पोल आ रहे हैं, उनमें बीजेपी को बहुमत दिखाया जा रहा है। इन चीज़ों पर बात करेंगे, पर सबसे पहले मैं दिखाना चाहूँगा EVM और वीवीपैट की जो टेस्टिंग की गई है। ये वीडियो कब का है ये तो हम नहीं बता सकते, लेकिन जो टेस्टिंग की गई है वो बिल्कुल ही आपको सोचने के लिए मजबूर कर देगी। दो सिंबल हैं, एक व्यक्ति का सिंबल है केला का निशान का, एक का है सेब का निशान का। मान लीजिए आप एक परिवार के सदस्य हैं, दो हैं, दोनों वोट डालने जाते हैं, तो आपने केला दबाया, वीवीपैट में पर्ची छप गई केला की, छः सेकंड के लिए आपको दिख गया केला का निशान। दूसरा सदस्य है वो भी केला को ही दबा देता है EVM में बटन को, तो पर्ची वो नहीं छपेगी, नई पर्ची केला की नहीं छपेगी, पर पहली जो केला की पर्ची छपी हुई ना, लाइट जलाकर उसी को दिखा देगा और लाइट बंद होने के बाद दूसरा जो सिंबल है, मान लीजिए सेब का, वो दिखा देगा। ये वीडियो बड़े ही गौर से देखिए किस तरीके से बटन कोई दब रहा है, पर्ची कोई छप रही है, दिखाया कुछ जा रहा है आपके सामने।
मैं वोट देता हूँ केले को। तो आप देखिए, कांच के आर पार आपको क्या दिखा? आपको पहले वोटर को केला दिखा। छह सेकंड तक लाइट जली, उसको संतुष्टि हो गई, वो आगे निकल गया। अब दूसरा वोटर खड़ा है। अब वो दूसरा वोटर मानो केले को वोट देता है। तो वीवीपैट ने कागज़ का पर्चा छापा, लाइट करके दिखाया, कागज़ का पर्चा केले का ही है। तो दूसरा वोटर भी कंप्लेन नहीं करेगा। तो इसमें से दो केले के पर्चे निकलने चाहिए थे, लेकिन आप देखिए कौन सा पर्चा निकलते हैं। केले का सिर्फ़ एक निकला, एक एप्पल का।
अब आपके मन में संदेह हो रहा होगा वीडियो देखने के बाद कि देखिए वीवीपैट में भी तो केला ही दिखाया गया है और EVM में भी केला का ही निशान दबा है, तो फिर जो हेराफेरी की मैं बात कर रहा था वो तो दिखा ही नहीं। वो देखिएगा वीवीपैट मशीन को खोलने के बाद। इस व्यक्ति ने वीवीपैट मशीन को खोला और खोलने के बाद जो दो वोट पड़ी थी ना, उनकी स्लिप निकाली। वीवीपैट की पर्ची होती ना, उनकी स्लिप निकाली और देखने के बाद रोंगटे खड़े हो गए। भाई साहब, प्रोग्रामिंग ने क्या हाल कर डाला कंटिन्यू वोटिंग में। एक केला की पर्ची और एक सेब की पर्ची, विश्वास नहीं हो रहा ना, अपनी आंखों से देख लीजिए।
कि पहला वोटर आता है, मान लो वो केले को वोट देता है तो वीवीपैट केला का पर्ची छापता है, लाइट चालू करके दिखाता है, लेकिन पर्ची को काटे बिना लाइट बंद कर देता है। अब पहले वोटर को पता नहीं है कि पर्ची कटी नहीं, दूसरे वोटर को भी पता नहीं है कि भाई पीछे पहले से एक पर्ची छपी हुई है। अब दूसरा वोटर मानो केले को वोट देता है तो वीवीपैट क्या करता है, सिर्फ़ लाइट चालू करके दिखा देता है। तो लाइट चालू की तो कांच के आर पार केले की पर्ची दिखी। अब लाइट बंद हो जाएगी, बंद हो गई लाइट, अंधेरा है तो अंधेरे में क्या हो रहा है किसी को दिखेगा नहीं, अंधेरे में उसने एप्पल की पर्ची छाप दी, लेकिन ये एप्पल की पर्ची छापी वो दिखेगा नहीं क्योंकि कांच का रंग काला है।
क्यों चौंक गए ना? अब देखिए वीवीपैट तो ऑफलाइन है और EVM में डिजिटली वोटिंग रिकॉर्ड होती है, तो कुछ वीवीपैट रिकॉर्ड टेस्टिंग भी की जाती है। तो ऑफलाइन जो छप गया ना, तो उसका मिलान तो ऑनलाइन तो होना चाहिए। तो प्रोग्रामिंग के साथ जो ऑफलाइन में जो पर्ची छपी है ना, यानी कि एक केला एक सेब, उसके साथ ऑटोमेटिकली मिलान हो जाता है। वीवीपैट ने जो छापा है वही वोटिंग काउंटिंग में डिजिटली तरीके से, तरीके से रिकॉर्ड भी हो जाती है, ऐसा प्रोग्रामिंग किया जा सकता है, ये बताया जा रहा है। वोट तो पड़ी थी केला को दो, लेकिन एक किसको गई?
वीवीपैट में सेब को और एक केला को। मिलान जब हुआ लास्टिंग में तो यही वीवीपैट वाली ही EVM में घुस गई। अब कई लोग वाजिब सवाल भी उठा रहे हैं कि देखिए ऐसे थोड़ी ना हो सकता है। चुनाव से पहले तो टेस्टिंग भी होती है, कैंडिडेट का सिंबल होता है, वो किस तरह डिसाइड करना है कि देखिए सेब को ही जिताना है, सेब को एक्स्ट्रा वोटिंग डालनी होती है। और ट्रायल होता है चुनाव से पहले, मॉक ट्रायल होता है पोलिंग बूथ पर जाकर, ये सारी चीज़ें कैसे हो सकती हैं? जो सॉफ्टवेयर डाला जाता है ना, कैंडिडेट सिंबल फाइल, वो पता नहीं कहाँ बनता होगा, चुनाव आयोग ने उसका खुलासा नहीं किया है। उसका सारा का सारा उस प्रोग्रामिंग का खेल बताया जा रहा है। वो प्रोग्रामिंग क्या करता है भाई साहब? वो बता देगा कि इस तारीख को चुनाव है। चुनाव आयोग पहले ही तिथि बता देता ना, तो भाई साहब तिथि और समय सब कुछ EVM से हो जाता है। कुछ वोट भी सही तरीके से पड़ेंगी, लेकिन प्रोग्रामिंग कह दी जाएगी ना कि तीन बजे के बाद, बारह बजे के बाद ऐसा खेला करना है, तो डिजिटली जो प्रोग्रामिंग किया गया है उस तारीख के उस समय के हिसाब से उसके बाद सेब छपने लगेंगे। अब सेब की जगह भाजपा का कमल भी हो सकता है या कांग्रेस का हाथ भी हो सकता है। अब चीज़ें इस व्यक्ति ने ये सब कुछ जो डाउट लोगों के मन में जिज्ञासा के तौर पर उभरे हैं वो भी क्लियर किए हैं, सुन लीजिए आप।
तो अब इससे जुड़े काफी सारे वाजिब प्रश्न आएँगे कि मॉक पोल कैसे पास हो गया, क्योंकि इसके अंदर क्लॉक होती है, EVM के अंदर क्लॉक होती है। तो प्रोग्राम को बोल दिया था कि भाई वोटिंग 30 अक्टूबर 2021 को है, यानी 30 2021 तक जितना टेस्टिंग होगा, फर्स्ट लाइन चेकिंग होगा, फर्स्ट लेवल चेकिंग होगा, मॉक पोल होगा, उसमें ये ईमानदारी से काम करेगा। प्रोग्राम को यह भी पता है कि 30 अक्टूबर को पहला राउंड 8 बजे मॉक पोल है, तो पहले राउंड में भी ईमानदारी से काम करेगा और सेकंड राउंड में 50 वोट के बाद वो वोट बदली शुरू करेगा।
EVM का संदेह मौजूदा विधानसभा चुनाव जो हुए ना, उनके बाद लोगों के मन में और गहरा हो गया है। माहौल कुछ था, लोगों के अंदर से आवाज़ कुछ और निकल कर आ रही थी और नतीजे कुछ और आए। जो मोदी जी, नरेंद्र मोदी साहब प्रभु श्री राम को अंगुली पकड़कर ये बता सकते हैं कि ये राम मंदिर है, आपको यहाँ पर बैठना है, भारतीय जनता पार्टी ये बता सकती है, तो भाई साहब वो EVM को छोड़कर बैलेट पेपर से चुनाव क्यों नहीं करा लेती? जो प्रभु श्री राम को रास्ता दिखा सकते हैं तो उनको तो नहीं डरना चाहिए। देश की जनता को जो डाउट और संदेह हो रहा था उसे दूर कीजिए और बैलेट पेपर से चुनाव करा दीजिए। यकीन मानिए दुनिया में सिर्फ 20 देशों में ही EVM से चुनाव होते हैं, इसमें से 5-6 देश तो ऐसे हैं जिसमें ट्रायल बेसिस पे चल रहा है। और जिन विकसित देशों में बड़ी-बड़ी अर्थव्यवस्था जो आजकल बन चुकी है, संविधान का बोलबाला जहां पर है, ह्यूमन राइट्स का बोलबाला है, वहां पर 5 से 10 देशों में इसका ट्रायल करके, इसको यूज करके इसको बैन किया जा चुका है। जहां बनी थी उन्होंने भी इसको बैन कर दिया जा चुका। जिनसे मोदी जी हा हा होलड़ करके गले लगते, हाथ मिलाते ना, वहां पर भी बैलेट पेपर से चुनाव होता है।
ऐसा क्या खौफ है कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया कि सीजीआई भी उस कमेटी में होगा जो मुख्य चुनाव आयोग को नियुक्त करेगा, तो आप बिल लेकर आ गए संसद भवन में और गोदी मीडिया चुप, देश को बोलने का माध्यम है ही नहीं, तो देश की जनता तो वैसे भी चुप। और तीन राज्यों के चुनाव के रिजल्ट आने के बाद माहौल बना कि देखिए बीजेपी तो फिर से आने वाली है। राज्यों में ही जीत गए तो यार सेंटर के चुनाव में तो ये जीतेंगे ही। राहुल गांधी के बारे में जितना भी दुष्प्रचार हो रखा है और उनको लेकर जो विडंबनाएं भारतीय जनता पार्टी ने फैला रखी हैं, छिछोरा उनको कहा जा रहा है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा, संसद से निकाला दिया जा रहा है, पूरे विपक्ष को सस्पेंड कर दिया जा रहा है। ये चीज़ें दिखाती हैं कि हाँ अब वो डरने वाला नहीं है, उसने ठान लिया है कि मैं ही आने वाला हूं। देश की जनता के दिमाग में ये फीड किया जा रहा है कि देखिए मोदी सरकार तो फिर से 300 पार जाने वाली है। अब ये बताइए, इतने दिन है चुनाव में, सी वोटर का सर्वे आया, 305 से ज़्यादा सीटें दिखा दी बीजेपी की, बहुमत से भी ज़्यादा, बहुमत का आंकड़ा पार कर गई भाई साहब। कहाँ से लाएंगे भाई साहब इतने? पर देश की जनता को गूंगी और बहरी प्रजा नहीं बनना है, आपको एक जिम्मेदार नागरिक बनना है। टेलीविज़न मीडिया जो आपके पैसे से चलता है, आपके जेब में कड़ी मेहनत के सहारे जो आप पैसे डालते हैं, कमाते हैं ना, उन पैसे से टीवी का रिचार्ज होता है और टैक्स के जो पैसे आप अपने बिजनेस से या नौकरी से देते हैं, वो पैसे घूम फिर कर इन नोएडा मीडिया वालों के जो बॉसेज हैं उनके पास पहुंचते हैं और वो ऐसे ऐसे पोल लेकर आते हैं ताकि इस देश की जनता को ये लगे कि माहौल तो मोदी जी के पक्ष में ही है। और बाद में जब सही समय आए चुनाव नतीजों का तो खेला EVM से करें तो लोगों को सरप्राइज ना हो, लोगों को लगे कि ऐसे ये तो कांग्रेस वाले हार रहे हैं इसलिए EVM का जिक्र कर रहे हैं। इसलिए मेरे भाई, मेरे देश की जनता को मैं ये स्पष्ट तौर पर आज कहना चाहता हूँ, एक एक चीज़ को मॉनिटर कीजिए। तीन राज्यों में माहौल न होने के बाद भी सरकार बनना, सी वोटर का सर्वे, टेलीविजन मीडिया सर्वे करके बताना कि 300 प्लस फिर से बीजेपी आ रही है और बिल लाकर सीजीआई को हटा देना ताकि चुनाव आयुक्त इनका एक तरीके से तोता बना रहे। उसी से प्रोग्रामिंग के हवाले कुछ ना कुछ अगर ऐसा पॉसिबल हो सकता है तो करवाया जा सके, ऐसे समीकरण निकलकर सोशल मीडिया पर आ रहे हैं भाई साहब। क्या दर्शाते हैं? ये दर्शाते हैं कि देश की जनता से लोकतंत्र का जो हक है ना, वो छीना जा रहा है। मूर्ख प्रजा नहीं बनना है, जिम्मेदार नागरिक बनना है। लोगों को आपके दिमाग के साथ खेलने नहीं देना है। किसी और का बताया हुआ चीज़ें जो आपके सामने पहुंचती हैं तो आपको परखने की ज़रूरत है। इस देश में झूठ बड़ी संख्या में आपके चारों तरफ पसरा पड़ा है, क्योंकि उसके लिए लाखों करोड़ों रुपया बहाया जा रहा है। आपको मजबूर किया जा रहा है ये मानने के लिए कि बहुमत में तो ये सरकार आएगी ही, और आपकी इस उंगली की वैल्यू ख़त्म की जा रही है। और जिस दिन लोकतंत्र टेढ़ा होकर तानाशाही में बदलना होगा, उस दिन भाई साहब बड़े ही गर्व के साथ जो झूठ आपके चारों तरफ पैसा फेंक कर फैलाया जा रहा है, इसी के सहारे इस देश के जो दलाल आदमी है ना, जिन्होंने सब कुछ सड़ा दिया, इस देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को सड़ा दिया, अपना जमीर बेच दिया, सत्ताधारी पार्टी के आगे नतमस्तक हो गए, वो लोग तानाशाही के फायदे गिनवाने लग जाएंगे। और आज आप जिस तरह चुप रहे ना, तीन राज्यों के चुनाव के नतीजे आने के बाद भी, नया चुनाव आयोग वाला बिल सीजेआई को हटाने वाला भी, और अब जो जिस तरह से लोकसभा चुनाव को लेकर जो सर्वे आने लगे हैं, पोल्स आने लगे हैं, तब भी आप चुपचाप बैठकर देख रहे हैं। तो भाई साहब अंततोगत्वा ये आपके अंदर से ही निकलने वाले, उनको बस 2024 ही चाहिए। उसके बाद तो फिर आप उतरना या सड़कों पर न उतरना, वो फिर वो डिसाइड करेंगे कि आपको अलाउ करना है नहीं करना है। आपके पास ये मौका है, वोट किसी को भी दीजिए, कांग्रेस को दीजिए, बीजेपी को दीजिए, केजरीवाल साहब को दीजिए, किसी को भी आप वोट दीजिए, लेकिन अपने भेजे के साथ किसी को खेलने मत दीजिए। अपना कंसाइंस को इस्तेमाल करके वोट आपको डालना है। लोकतंत्र की रक्षा होना चाहिए, संविधान की रक्षा होनी चाहिए, ये देश आबाद बना रहना चाहिए, लोकतांत्रिक व्यवस्था कायम रहनी चाहिए। यही हमारा प्रथम उद्देश्य है, सरकार फिर चाहे किसी की भी बने। आपका क्या विचार है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।